हाल ही में BABA Siddiqui की मशहूर Iftar party हुई। इसमें Bollywood की लगभग तमाम हस्तियों ने शिरकत की। पार्टी में Salman Khan के समेत इमरान हाशमी, संजय दत्त, प्रीति जिंटा, शिल्पा शेट्टी जैसे कई कलाकार शामिल हुए। BABA Siddiqui हर साल Iftar party देते हैं। इसमें तमाम फिल्मी और टीवी हस्तियों का जमावड़ा लगता है। आखिर Kon Hai Baba Siddiqui और उनकी Bollywood में कैसी पेट है? एक वॉच मेकर का बेटा इतना बड़ा कैसे बन गया कि उसके बुलावे पर सभी Celebrities दौड़े चले आते हैं। बाबा का बी टाउन सेलेब्स के बीच ऐसा रोला है कि सालों की दुश्मनी उनकी Iftar party में खत्म हो जाती है। सलमान और शाहरुख की किसी जमाने की अनबन जग जाहिर है। फिर 2014 में दोनों सिद्दीकी Iftar party में आते हैं और उनके बीच सुलह हो जाती है। यानी कुछ तो बात है बंदे में। तो आज की वीडियो में बात करेंगे BABA Siddiqui के बारे में कि कौन है वो। तो फिर देर किस बात की, चलिए बातचीत शुरू करते हैं। Hey hi hello and welcome to Meri baat aapke saath. Ramadan के दिनों में Iftar party पूरी दुनिया में होती होगी। लोग अपने घरों में भी ये पार्टी कर लिया करते हैं, लेकिन एक पार्टी सबसे ज्यादा फेमस होती है जिसे ऑर्गेनाइज करते हैं BABA Siddiqui. BABA Siddiqui लगभग सभी Bollywood वालों के साथ दोस्ती रखते हैं। वो दोस्त की तरह बाबा की पार्टी में चले भी आते हैं। खास बात यह है कि Bollywood के सबसे बड़े स्टार भी इसमें खुशी-खुशी आते हैं, जैसे Salman Khan, शाहरुख खान और आमिर खान भी। Bollywood के साथ साथ टेलीविजन इंडस्ट्री भी इस पार्टी में शिरकत करती है। अब जब स्टार्स के बीच इतने पसंद किए जाते हैं तो ये जानना भी जरूरी हो जाता है कि आखिर BABA Siddiqui हैं कौन। इस सवाल का जवाब तो ये है कि बाबा बांद्रा विधानसभा के कई बार के विधायक हैं। वो पहली बार 1999 में विधायक चुने गए थे। इसके बाद 2004 और 2009 में भी वो इस विधानसभा से विधायक रहे। उनका असली नाम जियाउद्दीन सिद्दीकी है। अब इस सीट में उनका बेटा जीशान सिद्दीकी विधायक है। जीशान 2019 में पद पर चुने गए। वो 2015 में लंदन से पढ़ाई कर कर लौटे हैं। BABA Siddiqui की एक बेटी भी है जो डॉक्टर है। बेटी का नाम डॉक्टर अर्शिया सिद्दीकी है। उनकी लव लाइफ की बात करें तो बाबा की पत्नी का नाम शाहजीन सिद्दीकी है, लेकिन ये उनका असली नाम नहीं है। शाहजीन सिद्दीकी का असली नाम अलका बिंद्रा है। अलका ने बाबा से शादी करने के लिए इस्लाम धर्म कबूल किया था। बाबा का बड़े-बड़े लोगों से रिलेशन है, लेकिन झगड़ा सीधे दाऊद से है। दरअसल कुछ साल पहले दाऊद के साथी अहमद लंगड़ा से बाबा का झगड़ा हुआ था, जिसके बाद दाऊद ने बाबा को फोन भी किया था। उसने कहा था, राम गोपाल वर्मा से बात करके तुम पर एक फिल्म बनवाऊंगा, नाम रखूंगा एक था एमएलए।
यहाँ BABA Siddiqui के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। BABA Siddiqui के पिता बांद्रा में वॉच मेकर का काम करते थे। सिद्दीकी भी उन्हीं के साथ काम में हाथ बटाते थे। पढ़ाई के दौरान राजनीति में रुचि जागी, मेहनत की और 1977 में एनएसयूआई मुंबई के मेंबर बन गए। 80 में बांद्रा युवा कांग्रेस के महासचिव बनाए गए और बयासी में अध्यक्ष। फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में एंट्री हुई। वहां पांव जमे, चुनाव लड़े और बांद्रा वेस्ट सीट से लगातार तीन बार विधानसभा पहुंचे। 2004 से 2008 तक मंत्री भी रहे। इस समय उनके बेटे जीशान सिद्दीकी इसी सीट से विधायक हैं। ये तो हुआ पॉलिटिकल करियर, पर एक सवाल अब भी उठता है कि इन सब में Bollywood कहां से आ गया। दरअसल शुरुआती दौर से ही सिद्दीकी की राजनीतिक कर्मभूमि बांद्रा रही और अधिकतर फिल्मी हस्तियां बांद्रा में ही रहती हैं। तो जब वो राजनीति में पांव जमा रहे थे, उसी समय उनकी मुलाकात हुई सुनील दत्त से। कहते हैं उसके बाद वो संजय दत्त के करीब आए और बेहद करीब आ गए। दत्त फैमिली उनके लिए ट्रम्प कार्ड साबित हुई। चूंकि संजय और सलमान बहुत अच्छे दोस्त थे, इसीलिए संजय ने उनकी मुलाकात सलमान से करवाई और यहीं से शुरुआत हुई BABA Siddiqui के Iftar party की, जहां सब आते हैं। सलमान से उनकी दोस्ती का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सलमान ने BABA Siddiqui की प्रॉपर्टी किराए पर ले रखी है। हिंदुस्तान टाइम्स की खबर के मुताबिक सलमान ने बांद्रा में Salman Khan versus private limited के तहत डुप्लेक्स अपार्टमेंट किराए पर ले रखा है। मकवा हाइट्स में स्थित इस डुप्लेक्स के मालिक हैं BABA Siddiqui और उनके बेटे जीशान सिद्दीकी। ये तो हुई BABA Siddiqui की बात कि वो कौन हैं और क्या करते हैं, पर यहाँ पर एक सवाल ये भी उठता है कि BABA Siddiqui की Iftar party क्या Iftar party कहलाने के लायक भी है या नहीं। Iftar party किसे कहते हैं, यहाँ पर मोटी भाषा में हम समझने की कोशिश करते हैं। इस्लाम धर्म में रमजान के महीने में जो भी व्यक्ति रोजे रखता है तो किसी भी थर्ड पर्सन द्वारा उन रोजदारों को रोजा खुलाने को इफ्तार करवाना कहते हैं। मतलब वो अपनी हैसियत के हिसाब से जो भी पकवान अपने घर पे बनाता है वो रोजदारों को दावत देता है और उन्हें रोजा खुलवाता है। तो रोजदारों को रोजा खुलवाने की पार्टी को Iftar party कहा जाता है इस्लाम धर्म में। पर BABA Siddiqui की Iftar party में रोजदार तो दूर दूर तक कहीं नजर ही नहीं आते। नमाजी और रोजदारों का कोई कनेक्शन ही नहीं है BABA Siddiqui की Iftar party में आए मेहमानों के साथ। कई बार BABA Siddiqui इस बात के लिए ट्रोल भी किए जाते हैं। यूजर्स ने कई बार लिखा है कि इफ्तार का और रमजान का मजाक बना रखा है। बेपर्दगी से औरतें यहाँ पर आती हैं और ऐसे लोग यहाँ आते हैं जिनका रोजों से कोई लेना देना नहीं है। तो ये किस बात की Iftar party है? आप इस तरह की पार्टी ईद पे कर सकते हैं, जिसे आप ईद सेलिब्रेशन, ईद पार्टी के नाम से रख सकते हैं और आप जिसे चाहें बुला सकते हैं। पर Iftar party में आप ऐसे बेरोजेदार लोगों को बुलाकर Iftar party की तौहीन करते हैं। जिस तरह की BABA Siddiqui Iftar party करते हैं, इस्लाम धर्म में ऐसी पार्टी का कोई मायने ही नहीं है। रोजेदारों को रोजा खुलवाना असल में इफ्तार कहलाता है। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो लाइक करके अपनी सहमति जताएं। मैंने अपनी बात आप तक कह दी है, अब आपकी बारी है अपनी बात कमेंट के जरिए मुझ तक रखने की। अपनी बात कमेंट के जरिए करना ना भूलें। Aaj ki video में इतना ही, मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Bye bye.